Hey everyone, welcome to Magnet Brains, this is Indra Vikram. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं बड़ा एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट और साथ साथ कंफ्यूजिंग कंसेप्ट भी है। BC, AD, AD, BC, CE, BCE, ये क्या कंसेप्ट्स हैं, ये क्या टर्मिनोलॉजीज हैं। तो शुरू करते हैं एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ से। आपको याद होगा कि आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं, उनसे आपने कभी ना कभी कहानियाँ तो सुनी ही होंगी। अब जब वो कहानियाँ सुनाते थे तो क्या कहते थे, याद करो। आज से बहुत साल पहले एक राजा था, एक रानी थी, है ना। अब इस कहानी में एक जो चीज़ माइंड करने वाली बात है वो ये है कि वो कहानी शुरू कैसे करते थे, आज से बहुत साल पहले, यानी एक रेफरेंस पॉइंट उन्होंने दिया और उस रेफरेंस पॉइंट से उन्होंने अपनी कहानी जो है वो कई साल पहले ले जाके रख दी। यानी कि आपको प्रेजेंट जो है उस प्रेजेंट से पास्ट को लिंक कर दिया। वैसे ही दुनिया में जब पास्ट इवेंट यानी हज़ारों साल पुराने जो इवेंट्स हुए हैं उन इवेंट से लेके और उस ज़माने तक जब से हिस्ट्री राइटिंग शुरू हुई उस ज़माने तक जो इवेंट्स हुए थे उनको जब लिखने की, उनको जब रिकॉर्ड करने की बात शुरू हुई तो एक पर्सन था जिसका नाम है डायोनिसियस, पोप डायोनिसियस। तो इसने सबसे पहले कंसेप्ट दिया कि हमें क्या करना चाहिए कि एक रेफरेंस पॉइंट बनाना चाहिए और इस रेफरेंस पॉइंट को सेंटर में रख के जितने भी इवेंट्स हुए हैं उनको पहले और उस रेफरेंस पॉइंट के बाद जितने इवेंट्स हुए हैं उनको कैटेगराइज कर देना चाहिए। ठीक है, अब रेफरेंस पॉइंट किसको बनाया जाए, तो रेफरेंस पॉइंट के तौर पे चूंकि ये जो कंसेप्ट देने वाले थे वो पोप थे, ठीक है, क्रिश्चियंस कहीं ना कहीं सीन में आ गए और रेफरेंस पॉइंट बना दिया गया हमारे जीसस क्राइस्ट को, है ना। अब जीसस क्राइस्ट जो है वो बन गया रेफरेंस पॉइंट जीरो, जैसे आपने मैथ में पढ़ा होगा नंबर सिस्टम में नंबर लाइन जो होती है, ठीक है, जीरो और उसके बाद नेगेटिव इंटीजर्स और पॉजिटिव इंटीजर्स, ठीक है। तो जीरो से यानी जीसस क्राइस्ट के बर्थ से जब आप पीछे चले जाएंगे, यानी जितने भी इवेंट हुए हैं जीसस क्राइस्ट के बर्थ के पहले, उन्हें हम कहते हैं BC या before christ. होपफुली ये समझ में आ गया। यानी अगर मैं कहता हूं कि गीजा के पिरामिड का निर्माण हुआ था 2500 BC, इसका मतलब है कि ईसा के ढाई हजार साल पहले, ईसा मसीह के जन्म के ढाई हजार साल पहले गीजा के पिरामिड बने थे। क्लियर हो गया आपको? अच्छा, अब आता है AD. तो AD stands for anno domini. ये एक लैटिन भाषा का जो है वो डेराइव टर्म है जिसका मतलब होता है in the year of Lord. Anno domini का मतलब होता है in the year of Lord. इसका मतलब ये हुआ कि अब इसके बाद जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बाद जितने भी इवेंट्स हुए हैं उन्हें हम AD में मेजर करेंगे। क्लियर है? कई लोग एक बड़ी फनी मिस्टेक करते हैं इसमें। वो फनी मिस्टेक होती है कि AD को बहुत सारे बच्चे आफ्टर डेथ भी कह दिया करते हैं, है ना, नहीं जानते जो अच्छे से। तो आफ्टर डेथ मत कहना कभी भूल के, है ना, क्योंकि इससे क्या होगा, इससे जीसस क्राइस्ट का जिस दिन बर्थ हुआ होगा और उसके बाद के इवेंट आप मानोगे अगर AD, तो इसका मतलब जीसस क्राइस्ट है तो ऐसा तो है नहीं कि सुबह आया और शाम को चले गए, कुछ समय रहे होंगे इस पृथ्वी पर, तो वो तो फिर गोल हो गया ना वो सारा इवेंट, जितने इवेंट जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बाद हुए होंगे, क्योंकि अब आप डेथ के बाद से उसको निकाल रहे हो। तो ये है anno domini, यानी in the year of Lord means before birth और उसके बाद वो वर्ष जिस वर्ष से जीसस क्राइस्ट रहे। यहां पर लॉर्ड का मतलब है जीसस क्राइस्ट। तो अगर मैं कहूं कि India got independence in 1947 AD, Bharat देश आजाद हुआ 1947 AD में, इसका मतलब जीसस क्राइस्ट के जन्म के वर्ष के से ले, ले हम अगर, तो 1947 वर्ष बाद, जीसस के जन्म के 1947 वर्ष बाद भारत देश आजाद हुआ। होपफुली ये क्लियर हो गया। अब इसमें दो टर्मिनोलॉजीज और आती हैं, BCE और CE। तो कई बार इनमें भी कंफ्यूजन हो जाता है, BCE और CE क्या है। तो हुआ ये कि बहुत सारे लोग जो इस क्रिश्चियन बाइफर्केशन को या क्रिश्चियन कैटेगराइजेशन को नहीं एक्सेप्ट करना चाह रहे थे, खासकर जो ज्यूइश लोग थे जिन्हें इस लॉर्ड शब्द से दिक्कत थी, क्योंकि in the year of Lord का मतलब क्या होता था, इसमें लॉर्ड शब्द का मतलब होता था जीसस क्राइस्ट। तो इन्हें इस लॉर्ड शब्द में जीसस क्राइस्ट नहीं चाहिए थे, इसलिए इन्होंने अपनी कुछ टर्मिनोलॉजीज ईजाद करी और ये थी BCE, इसका मतलब before common era. आप BC कह दें या BCE कह दें, एक ही बात है। यानी अगर मैं कहूं कि गीजा के पिरामिड बने 2500 BCE, तो वो एक ही बात हो गई, यानी जीसस क्राइस्ट के जन्म के काफी साल पहले, ढाई हजार साल पहले। लेकिन इसको पढ़ेंगे कैसे? Before common era, common era या करंट एरा भी कहते हैं। CE का मतलब करंट एरा, यानी जो वर्तमान में चल रहा है, ठीक है, आज के समय का। तो रेफरेंस पॉइंट लगभग वही है, लेकिन यहां पर सिर्फ नाम वो जीसस क्राइस्ट का इस्तेमाल नहीं करना चाह रहे हैं। क्लियर हो गया आपको? यानी वो साल जहां से जीसस क्राइस्ट का जन्म हो रहा है उसके बाद कॉमन एरा, और जीसस क्राइस्ट के जन्म के पहले के सारे वर्ष जो हैं वो before common era. तो अगर मैं कहूं कि India got independence in 1947 CE, तो ये बहुत सही होगा। क्लियर हो गया? तो होपफुली, अच्छा यहां पे, अ, BCE, AD, CE आप कहीं भी यूज कर सकते हैं, इसमें किसी भी तरीके का कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। नॉर्मली, नॉर्मली कई बार लिखने में इन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है कि जब हम न्यूमेरिकल्स में लिखते हैं तो किसी भी न्यूमेरिकल्स के बाद BC इस्तेमाल करते हैं और AD को न्यूमेरिकल्स के पहले इस्तेमाल करते हैं। बस इस चीज़ का कई जगह पर ध्यान रखा जाता है। तो होपफुली ये आपके समझ में आ गया होगा। Thank you.